पलवल के शेकपूरा मोहला में बधाई मांगने को लेकर किन्नरों के दो पक्षों में जगडा हो गया बताया जा रहा है कि जगडे की रंजिश रखते हुए एक पक्ष के निवास पर रात के समय गोली चलाने वो धमकी देने का मामला सामने आया है पिडित पक्ष ने शेहर थाना पूलिस को इसकी शिकायत दे दी है पलवल के शेकपूरा मोहला निवासी किन्नर टीना ने बताया कि बधाई मांगने को लेकर उनके इलाके बचे हुए हैं हरी नगर निवासी किन्नर पक्षो का ग्रूप पिडित के इलाके में आकर बधाई मांगते हैं इसको लेकर दोन पक्षो के बीच छगड़ा हो गया पिडित किन्नर ने बताया कि रात को वह अपने निवास पर मुजूद थे उसी दोरान दर्वाजा बजाने की आवाज आई पिडिता ने जैसे ही दर्वाजा खोला तो दो यूवर खड़े हुए जिन्नोंने गोलिया चलानी शुरू करती और धमकी देते वे मौके से फरार हो गए गनिमत रहे कि गोली किसी को नहीं लेगी मामले की शिकायत को लेकर दोनों पक्ष शिकायत लेकर शहर थाने में पहुँचे और पूलीस के सामने जम कर भवाल काटा थाना प्रभारी नायव सिंग ने बताया कि पित पक्ष की शिकायत मिल चुके है शिकायत के अधार पर कारेवाही अमय में लाई जाएगी तदा गोली चलने के कोई सबूत मिलते ही उसके तहत कारेवाही की जाएगी ऐसे ही लेटेस्ट परेपाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइज शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवादी झाल